और आइए जो हम कमोडिटी बाजार की बात कर ही रहे हैं उसमें एक बार जो मेटल्स में कारोबार हो रहा है उस पर फोकस करते हैं। कल शाम भी हमने बड़ी गिरावट आती हुई देखी और आज भी अंतर्राष्ट्रीय बाजार, हमारे बाजारों में भी मेटल्स पर दबाव बना हुआ है। क्या है इसकी वजह? नेहा है हमारे साथ तैयार बताने के लिए। नेहा बताइए क्या चल रहा है यहाँ पर?
बिल्कुल दीप, इंटरनेशनली नहीं घरेलू बाजार में भी आज जो मेटल्स खुले हैं भारी भरकम गिरावट लेकर खुले हैं। मैं आपको क्विकली बता देती हूँ, LME zinc 6 महीने, Copper 3 महीने और लेड 1 महीने के निचले स्तर पर है और इसी को हूबहू फॉलो करते हुए एमसीएक्स पर जितने मेटल्स हैं वो दिखाई दे रहे हैं। लगातार दो हफ्तों से गिरावट है और एलएमई कॉपर की, लेड zinc की बात करें तो ऑलमोस्ट 4 से 5 महीनों में सबसे बड़ी वीकली गिरावट की तैयारी यहां दिख रही है। इस कदर कमजोरी है। कमजोरी का कारण क्या है? सबसे बड़ा फैक्टर जो आपने मेंशन किया ही कि चीन आज से लेकर 16 तारीख तक नए साल की छुट्टी पर है, तो वहां से डिमांड के तो कोई संकेत है नहीं और वो बड़ा मार्केट है, बड़ा कंज्यूमर है। एलएमई वेयरहाउस की बात करें तो हमने पिछले हफ्ते ही देखा महीने भर की ऊंचाई पर सारी इन्वेंट्रीज चली गई हैं। शंघाई एक्सचेंज पर बात करें हफ्ते भर में 21 परसेंट इनका भी भंडार बढ़ गया है। zinc, कॉपर दोनों के भंडार हमने दोनों ही एक्सचेंजेस पर के वेयर हाउसेस में बढ़ते हुए देखे हैं। यही नहीं, चीन के हाल फिलहाल में जितने आंकड़े आए हैं, आप मैन्युफैक्चरिंग का नंबर देख रहे हैं, प्रॉपर्टी सेक्टर को संभालने की वहां की सरकार बहुत कोशिश कर रही है, लेकिन वहां से वो कोई संभलता हुआ नहीं दिख रहा है। हाल फिलहाल उन्होंने कदम उठाए कि अपने स्टॉक मार्केट को भी संभाला जाए, तो उसका भी आप कह सकते हैं कि एक एक साथ एक सार इंपैक्ट देखने को मिला है। अमेरिका में ब्याज दरें जल्द घटने की संभावना नहीं है, तो वहां पर भी फिर से डिमांड को लेकर कंसर्न्स है। और डॉलर इंडेक्स यहां पर एक बार फिर से 104 के पार निकला है, तीन महीने की ऊंचाई के करीब है। तो ये सारे फैक्टर्स जो एक साथ एकत्रित हो गए हैं, ये सब मेटल्स पर अपनी छाप छोड़ रहे हैं।
बिल्कुल, तो सारे फैक्टर्स एक साथ आ गए और मेटल्स पर अपनी छाप छोड़ रहे हैं और इसलिए यहाँ पर आप वीकनेस भी आते हुए देख।